नमस्ते, वेलकम बैक टो मैं चैनल, फ्लैश फेरी फ्लाइ, मैं हूँ स्नेहल, चॉकलेट बुले तो सबके चेहरे पे बहुती खुशी होती है, पर चॉकलेट बनाने के लिए केरेमल किस तरह से बनाना चाहिए, ओ बुले तो सब भी घर में आखे चॉकलेट बनाने तो पीछ प्रंची केरेमल बनाने का नहीं सिखा रहे हो, आज जूसी केरेमल किस तरह से बनाते हैं, वो सिखाने वाले हो, उसके लिए चाहिए इंड्रिडेंस दिखाते हो, इजे एंड्र क्विक रेसीपी बनाएंगे हम केरेमल शुगर, इसके लिए चाहिए वन कप शुगर, वन स्पून बटर, टू हंड्रेड एमल मिल्क, चलिए बनाने स्टाट करते हैं, अभी मैने ग्यास ओन कर दी हूँ, इस पे पैन रख दी हूँ, क्यारेमल बनाते हैं वक्त आपको ये देहन रखना चाहिए कि आप हेवी बोटम प्यान लेना चाहिए, मेरे पास इतना ही है, मैं सही लिए, इस से ज़्यादा हेवी बोटम रहेगा तो भी आपको चलेगा, अभी इसमें शुगर डालेंगे, वन कप शुगर ले हूँ में, आपके घर में जो भी अवेलेबल है मेजरिंग पूल, उसी के हिसाथ से आप ले सकते हो, अभी में लो फ्लेम पे रखी हूँ इसको, अभी इसमें एक बून भी पानी नहीं रहना चाहिए, इसी तरह से इसको शुगर को मेल्ट कर लेना है, अभी देखे ये शुगर मेल्ट होनी स्टार्ट हो गया है इसी तरह से हमको मेल्ट कर लेना नहीं और लो फ्लेम पे ही रखे मेल्ट करना है नहीं तो डार्क ये केरेमल जलने के चांसेस रहते हैं और उपर आए बटन दिखाए देगा वहाँ पे आप क्लिप कर सकते हो वहाँ से मेरे और अच्छे एच्छे वीडियो के लिंक मिल जाएगे आपको और फेस्बुक और इंस्ट्राग्राम पे भी आप फॉलो कर सकते हो मुझे अभी देखिए ये केरेमल पूरी तरस से मेल्ट हो गया है इस तरस से पूरा मेल्ट कर लेते हो अभी इसे light में इतना ही light brown रखती हो और यदि आपको इसे ज़्वी ज़्यादा dark brown होना चाहे तो आप ज्वी ज़्यादा dark brown कर ले सकते हो देखिए friends मैं इतना ही lightly brown रखती हो अभी हम इसमें milk आड करेंगे धीरे-धीरे से मिल्क याड़ करते हुए अब मिल्क डालने के बाद इस तरह से उपगाल आने चाले होता है और थोड़ा सा केरेमल इसमें क्रंची जैसे ही स्प्रेड होने लगे तो कोई बात नहीं है डरने की वह इसमें दूद में अच्छे तरह से मिल जाएगा इसी तरह से हिलाते वक्त धीरे-धीरे आप इससे भी हेवी बोटम पैन लेना ज़रूरी है इसे ही आपको मिलाते हुए आप इस ग्यास पर रखके आप कहां पर भी ने जाना चाहिए इसको इस तरह से स्टर्व करते हुए और जो कुछ भी बाजू में आता है उसी स्पैचुला की मदद से इसको बीच में लेके आना है आपको अब हम इसमें बटर आड़ करेंगे मैंने वन स्पून बटर ले हूँ यदि आपके घर में बटर नहीं है तो आप इसमें थोड़ा सा क्रीम भी आड़ कर सकते हूँ अब ये पूरे एक मिनिट तक आपको इसी तरह से इस केरेमल को गुमाते हूँ बॉयल करना है देखिए फ्रेंट्स अभी इसकी कंसिस्टेंसी इतना ही रहना चाहिए इतना पतला है पर ये खंडा होने के बाद ठोड़ा गाड़ा हो जाएगा और फ्रिज में रखने के बाद तो फूल गाड़ा हो जाएगा जैसा हमको चॉकलेट बनानी के लिए चाहिए उतना अभी एक बार आप इसको केरेमल को घर में रेडी कर देए इतने टेस्टे रते इतने एमी रहते हैं आप बाहर से लेके नहीं आओगे कहई भी वे इतना इजी भी और क्विक रेसिपी है अभी इससे हम नेक्स्ट वीडियो में किस तरह से चॉकलेट बनाते हैं वो देखेंगे इसको थंडा होने के बाद किस तरह से होता है दिखाऊंगे अभी एक मिनिट पूरे हो गया है अभी हम ग्यास बंद करेंगे अभी हम इसे बॉल में निकाल लेंगे तंडा हो गया है आप इससे बना के आराम से प्रिजर में रख सकते हो 15 डिस तक अब कोई भी रेसिपे बनाते वक्त इसको यूज कर सकते हो दिखिए फ्रेंज कितना बड़या सा हो गया है अभी आप इसको किसी भी चॉकलेट बनाते वक्त अभी भी कुछी भी रेसिपी में आपको जरूरत पड़ेगी तो आप बना ले सकते हो यूज कर सकते हो मेरे आवर रिपी अच्चे अच्चे वीडियो पाने के लिए सब्स्राइब कर दो थैंक यू पर वाचिंग एंजिए रेसिपी